हाय एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप सभी का Taramadhu ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज, फेस्टिव सीजन चल ही रहा है और दिवाली आने ही वाली है, तो आज मैं इसी ओकेजन से रिलेटेड आपके लिए एक बहुत ही शानदार सी एक ट्विस्ट के साथ चॉकलेट केक की रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। और इस केक को बना करके आप 15 दिनों तक फ्रेंड्स स्टोर भी कर सकते हैं बिना फ्रिज के। और इस केक को मैं एक डोनट शेप में बनाऊंगी, जिसे बंट केक भी कहते हैं। और घबराइए नहीं, इसको बनाने के लिए आपको कोई स्पेशल बंट केक वाला बर्तन भी नहीं चाहिए होगा। घर के जो नॉर्मल पतीले कटोरे होते हैं उन्हीं को यूज करके मैं आपको ये बर्न्ट केक बनाना सिखाऊंगी। और पूरी प्राइसिंग, पूरी कॉस्टिंग मैं आपको इसमें बताऊंगी इस वीडियो में। और गाइज यकीन मानिए, इस केक को मैंने किसी ऑर्डर के लिए नहीं बनाया, जस्ट अपने घर के लिए बनाया। और इसकी पिक को मैंने अपने स्टेटस पर जैसे ही लगाया, विद इन थ्री आवर्स मेरे पास पांच ऑर्डर्स आए इसके कि हमें ये इस तारीख को चाहिए। और मैंने ये कितने में बनाया, कितने में मैं इसे सेल करने वाली हूँ, वो सारी जानकारी भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत अगर आप homebaker हैं तो फटाफट से इसे बनाइए, स्टेटस पर लगाइए, क्योंकि इससे आपको बहुत ज्यादा profit होने वाला है। और इवन आप इसे खुद बना करके भी जहां भी आप अपने फ्रेंड सर्कल में गिफ्ट वगैरह देते हैं वहां पर भी दे सकते हैं। पूरी पैकिंग के साथ मैं इस वीडियो में आपके साथ सारी जानकारी शेयर करूंगी। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं इसे। तो आज मैं जो फ्रेंड्स केक बनाने वाली हूँ बर्न शेप का, उसके लिए मैं ये बर्तन यूज कर रही हूँ। ये मेरा साढ़े चार इंची का बर्तन है और ये छोटे ग्लास को मैंने लिया है। और मैं आपको 200 ग्राम का ये केक बनाना सिखाऊंगी। अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी का बनाना है तो आप उसी हिसाब से बर्तनों को सेलेक्ट कीजिएगा। चलिए अब केक का बैटर बनाते हैं। तो बैटर बनाने के लिए यहाँ पर मैं एक कप लगभग 100 से 120 ग्राम प्रीमिक्स ले रही हूँ, चॉकलेट वाला। मैंने ये बाजार का प्रीमिक्स लिया है फ्रेंड्स, और इसमें लगभग थ्री फोर्थ टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है। और पानी डाल करके इसका बनाऊंगी मैं बैटर। दूध अगर आप डाल देंगे तो इसकी शेल्फ लाइफ जो है थोड़ी कम हो जाएगी और दिवाली पर लोग एक दो दिन तक चीजें खाते रहते हैं। तो आप कोशिश कीजिए पानी से ही बनाइएगा, क्योंकि प्रीमिक्स में वैसे भी मिल्क पाउडर होता है तो उससे टेस्ट काफी अच्छा आता है। और ये मैं फ्रेंड्स दावर्स का जो ट्रोपोलाइट आता है उस कंपनी का प्रीमिक्स यूज कर रही हूँ। डिटेल वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और यहाँ पर लगभग आधा कप पानी इसमें डलेगा और इसका देखिए स्मूथ सा बैटर मैंने बना लिया है। अब इस बैटर को हम डालेंगे अपने बर्तनों में। तो उससे पहले हम उसके अंदर एक बटर पेपर लगाएंगे और अच्छे से ऑयल से उसे ग्रीस कर लेंगे। तो आप ब्रश की मदद से भी अच्छे से ऑयल से इसे ग्रीस कर लीजिएगा, सो that इसे निकालने में हमें आसानी हो। तो अच्छे से मैंने इस पर ऑयल लगा लिया है। अब जो ग्लास हम यूज करेंगे इसके सेंटर में प्लेस करने के लिए, उस पर भी थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे सो that cake इससे भी छूट करके आराम से बाहर आ जाए। तो मैं ब्रश की मदद से देखिए अच्छे से इसे ग्रीस कर रही हूँ। और अब इस ग्लास को हम इस केक के बर्तन के एकदम सेंटर में प्लेस करेंगे इस तरीके से।
तो देखिए, इतने गैप में जो बर्तन दिख रहा है उतने में मेरा केक बनेगा। तो 200 ग्राम का आराम से इसमें बन जाएगा। अब सारे बैटर को मैं इसके चारों तरफ़ डाल दूँगी। ध्यान रखिएगा आपका ग्लास जो है वो बिल्कुल भी आपसे टच ना हो, सो that उसकी जो प्लेस है वो हिले नहीं और बंद केक की शेप जो है मेंटेन रहे। ये देखिए, तो बराबर से थोड़ा थोड़ा बैटर मैं चारों तरफ़ डाल दूँगी। यही अगर आपको आधा केजी का केक बनाना हो तो आप छह इंची का बर्तन लीजिएगा और फिर उस हिसाब से ग्लास भी थोड़ा सा बड़ा लीजिएगा ताकि होल जो है बीच का वो बड़ा बने। तो यहाँ पर सारा बैटर मैंने इसमें डाल दिया है और मैं बहुत सावधानी से डाल रही हूँ, फिर भी मेरा इधर उधर लग गया, कोई बात नहीं, उसे क्लीन कर देंगे। ये देखिए, अब फ्रेंड्स स्पेचुला से ही मैं थोड़े से बैटर को इस तरीके से स्मच करूँगी सो that कोई एयर बबल बना हो तो वो रिमूव हो जाए। और अब ग्लास को पकड़ के ही मैं इसे हल्का सा टैप करूँगी, ये देखिए ऐसे। चलिए अब इसे करते हैं बेक। तो बेक करने के लिए मैंने अपने अगारो के इस 25 लीटर ओटीजी को पहले से ही 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने रख दिया था। अच्छे से ये गर्म हो गया है और अब इसकी मिडिल रैक पर मैं इस बर्तन को रखूँगी, केक के बर्तन को, और अब इसे बंद कर देंगे। टेम्परेचर हम 180 रखेंगे। रॉड्स को नीचे वाली को ऑन कर देंगे आप और टाइमर हम देंगे 20 मिनट्स का। 20 मिनट में ही आराम से रेडी हो जाएगा। ये देखिए गाइज, अगर आपको लगता है कि फूलने के दौरान आपका ग्लास जो है टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है तो आप ग्लास के ऊपर थोड़ा सा वेट भी रख सकते हैं, बट मेरे केस में ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो मेरा डायरेक्ट ये बन गया है। ये देखिए, अब इसे निकाल करके हम ठंडा करेंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया शेप बनी है और इस तरीके के बर्न शेप के बर्तन जो है मार्केट में बहुत सारे आते हैं, डिजाइन वाले आते हैं और कॉस्टली कॉस्टली मिलते हैं, बट मेरे पास नहीं था और मुझे ये बनाना था तो मैंने घर में ही अपना ये जुगाड़ बना लिया। और अब मैं इसे डिमोल्ड करूँगी। तो हल्के ठंडे होने में ही मैं हमेशा अपना केक डिमोल्ड करती हूँ, पूरा ठंडा होने के बाद नहीं करती हूँ, अदरवाइज वो केक जो है चिपक जाता है बर्तन से। तो साइड्स मैंने छुड़ा ली है। अब जो ग्लास से चिपकी हुई केक की साइड्स है ना, वहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा चाकू से हम इसे अलग करेंगे सो that निकालने में आसानी हो। बहुत ही सावधानी से आप ये काम कीजिएगा। ये देखिए, अब यहाँ पर एक प्लेट पर मैं इसे फ्लिप करके रखूँगी और अगर आपको लगता है ये आराम से बाहर नहीं आ रहा तो चाकू थोड़ा सा और कहीं कहीं मार दीजिएगा सो that ये इजीली निकल आए। मेरे केस में देखिए एक ही बारी में आ गया है और परफेक्टली हमारा केक बाहर आ गया है। अब हमारा मेन टास्क है इस ग्लास को इससे बाहर निकालना, वो भी बिना केक को तोड़े। तो उसके लिए सबसे पहले तो ये जो पेपर लगाया था ना हमने, बटर पेपर, इसको रिमूव करना होगा और फिर इस ग्लास को। तो अगर आप खींच करके देखिएगा ग्लास इजीली बाहर आ रहा है तब तो ठीक है, नहीं आ रहा है तब इस साइड भी हम चाकू से थोड़ा सा इसकी साइड्स को केक से छुड़ाएँगे। ये देखिए इस तरीके से। तो मैंने नुकीला शार्प चाकू लिया अपना गारू वाला, छोटा वाला, और इससे साइड्स को मैंने देखिए कट कर दिया है। अब रह गया बीच का पार्ट जो कि हमने ग्लास पर ऑयल लगाया था ना, उसकी वजह से आराम से बाहर आ जाएगा। तो हल्का हल्का देखिए मैं पुश कर रही हूँ, बट मुझे लग रहा है कहीं कहीं चिपका है तो वहाँ से भी फिर से छुड़ा देती हूँ। और अब अंगूठे की मदद से देखिए मैं इसे बैक साइड में धकेल रही हूँ और ये आ गया आराम से बाहर। ये देखिए उल्टा नहीं निकालना है आपको, जहाँ चौड़ी वाली साइड है ना उसी डायरेक्शन की तरफ निकालना है। और ये लीजिए हमारा ये बड़ी डोनट वाली शेप का केक या Bundt Cake कहें रेडी है। मैंने इसे चॉकलेट फ्लेवर में बनाया, आप जिस भी फ्लेवर में बनाना चाहें सेम इसी मेथड से बना सकते हैं। अब यहाँ पर इसे और टेस्टी बनाने के लिए फ्रेंड्स मैं ये जो माला कंपनी का चोको हेजलनट का मिक्सचर आता है वो यूज़ करूँगी और इसे मैं अभी कुछ ही दिनों पहले लाई थी और ये तीन सौ रुपये लिखा है, लेकिन मुझे दो सौ सत्तर रुपये का उन्होंने छह सौ ग्राम का ये डब्बा दिया था और अभी मैंने इसे यूज़ नहीं किया है, बट इसमें से एक स्पून लेकर के मैंने खा के देखा था और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। हेजल नट का मिक्सचर है, क्रश है, जो भी आप कहें, आपको पता ही है कितना टेस्टी होता है। बिल्कुल फरेरो रोशर जैसी चॉकलेट में आता है ना टेस्ट, वैसा ही इसमें आता है। और गाइस 200 ग्राम के केक को बनाने के लिए मैं लगभग दो टेबल स्पून ये मिक्सचर लूँगी एक बाउल में और इसे बंद करके आप रूम टेम्परेचर पर ही ऐसे स्टोर कर लीजिएगा। इसे फ्रिज में भी रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस पर लिखा है। और अब जो मिक्सचर हमने निकाला है ना, उसको स्पून से पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे सो that ये जितने भी लम्स है ना वो सब निकल जाए और एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हमारे इस मिक्सचर की बन जाए। ये देखिए बहुत ही टेस्टी क्रीमी कंसिस्टेंसी इसकी होती है फ्रेंड्स, खा के देखिएगा एक बार, आप इसे यूँ ही चट कर जाएँगे। और चलिए अब केक को पैक करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये फैंसी सा बॉक्स लिया है और ये फ्रेंड्स थर्टी रुपीज का मुझे मार्केट में मिला था, बट मैं आपको दिखाने के लिए यूज कर रही हूँ। आप इससे भी ज्यादा एक्सपेंसिव बॉक्सेस ला सकते हैं क्योंकि दिवाली पर जितनी चीज इंपॉर्टेंट होती है उतनी उसकी पैकिंग भी इंपॉर्टेंट होती है। तो वो सुंदर दिखे उसके लिए आप वैरायटी के बॉक्सेस मार्केट से ला सकते हैं, आजकल खूब मिल रहे हैं। अब यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर सा बटर पेपर इस पर स्टिक किया है सेलो टेप की मदद से और उसके ऊपर रखा है मैंने अपना ये केक। और जो हमने अभी मिक्सचर बाउल में रेडी किया था ना हेजलनट का, उसको मैंने पाइपिंग बैग में भर लिया है। और अब इसके जो राउंड वाला पार्ट है ना उस पर मैं इस तरीके से आगे पीछे करते हुए पूरे केक पर इसे डालूँगी। तो फ्रेंड्स इस पूरे केक को बनाने में जो मेरा खर्च हुआ सिर्फ केक केक को बनाने में, वो हुआ सत्तर रुपए और बॉक्स का आप मान लीजिए तीस रुपया। तो सौ रुपए का ये पूरा मेरा जो बॉक्स है 200 ग्राम का केक के साथ रेडी होगा। अब आप इसे आराम से 300, 350, 400 रुपए तक सीजन पर सेल कर सकते हैं और इससे काफी आपको profit भी होगा। और खाने की टेस्ट की तो मेरी गारंटी है फ्रेंड्स, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है ये इस हेजलनट के मिक्सचर के साथ। तो देखिए पूरा मैंने इस पर लगा दिया है, लगभग दो टेबल स्पून इस पर लग जाता है, थोड़ा सा बचा है पाइपिंग बैग में। और अब इसके ऊपर थोड़ी सी हम decoration करेंगे काजू, पिस्ता, बादाम के साथ। आपके पास अगर हेजलनट है तो आप वो भी क्रश करके इसके ऊपर डाल सकते हैं। मैंने कुछ पिस्ता भी डाल दिए है सो that green का टेक्सचर थोड़ा सा आए। और देखिए अच्छे से मैंने इसे डेकोरेट किया है। और क्योंकि आप इसे दिवाली के फेस्टिव सीजन के लिए भी बना रहे हैं तो आप चाहें तो इस तरीके के जो गोल्डन स्प्रिंकल्स आते हैं वो भी यूज कर सकते हैं। तो मेरे पास ये कुछ है तो मैं उन्हें भी स्प्रिंकल करके आपको इसको फाइनल लुक में रेडी करके दिखाऊँगी। ये देखिए, और मेरे पास फ्रेंड्स गोल्डन कलर की जो decoration में यूज होती है वर्मिसिली वो भी है, तो वो भी मैं इस पर थोड़ी सी डाल देती हूँ। बट आपके पास अगर ये दोनों में से कोई चीज ना हो तो सिंपल से घर की जो चीनी होती है उस पर आप गोल्डन लस्टर डस्ट को अच्छे से मिक्स करके उससे भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए कितना टेस्टी और टेम्पटिंग लुक का ये हमारा डोनट शेप का केक लग रहा है फ्रेंड्स। और इसको आप आराम से पंद्रह दिनों तक स्टोर कर सकते हैं और आराम से धीरे धीरे जब मन चाहे खाइए, क्योंकि दिवाली पर घरों में इतनी सारी मिठाई आ जाती है कभी-कभी कुछ अलग सा खाने को मन करता है। तो जब आप एज अ homebaker किसी को ऐसे ही गिफ्ट भी करेंगे तो उसको भी मजा आ जाएगा कि भाई वाह, टैलेंट है तो बंदी ने दी भी केक की ही चीज है और वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से। ये देखिए इस तरीके से इसकी लुक आएगी और अभी मैं आपको इसको दिखाती हूँ कैसे पैक करके आप दे सकते हैं और जब ये किसी को मिलेगा तो इसको खोलने पर कैसा उसको लगेगा वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। और अभी आपको मैं थोड़ी सी इसकी क्लिप्स दिखाऊंगी जरूर, क्योंकि ये सब मैं अपने Instagram, अपने स्टेटस वगैरह पे लगाती हूँ और इसी से फ्रेंड्स मुझे profit होता है। तो आप भी जब भी ये बनाएं, ये वाली क्लिप्स लगा करके अपने फोटोग्राफ्स वगैरह अच्छे से स्टेटस वगैरह पर अच्छे से स्प्रेड करें। और यहाँ पर देखिए इस बॉक्स में आप इस तरीके से आराम से इसे पैक कर सकते हैं और जैसा मैंने कहा फैंसी सा ही बॉक्स लीजिएगा। और यहाँ पर मेरे पास यही बॉक्स था तो मैंने इसी में आपको दिखा दिया। ये देखिए आप इसे आराम से डिलीवर कर सकते हैं। और जब आप एज अ homebaker किसी को गिफ्ट भी करते हैं या डिलीवर करते हैं, वो जब इसे इस तरीके से खोलेगा तो देख करके ही सबसे पहले तो उसके मुंह से वाव निकलेगा और बस उसका मन करेगा कि मैं फटाफट से इसे खा लूं। तो आराम से इसे आप देखिए निकाल सकते हैं, कुछ भी खराबी नहीं होगी। और दिखने में इसकी लुक देखिए कितनी बढ़िया है, क्रीम वगैरह हमने लगाई नहीं है तो आराम से शेल्फ लाइफ भी काफी अच्छी है। तो लीजिए गाइस, चॉकलेट और हेजलनट के मिक्सचर से बना हुआ हमारा केक जो है बन करके रेडी है। और फ्रेंड्स इसके लिए देखिए हमने कोई भी महंगा बर्तन भी यूज नहीं किया, सिंपल से अपने घर के बर्तनों से इसे बना लिया। और जब मैं इसे बना रही थी तो मेरा बेटा पास आकर पूछता है कि मम्मा ये हमारा है, किसी का है तो नहीं? तो मैंने उसे बोला ये तुम्हारा ही है। और अभी मैं इसको कट करके आपको इसकी स्लाइस भी दिखाती हूँ। और जब मैंने फ्रेंड्स ये बनाया ना तो मेरी बेटी का बर्थडे आने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को, और उसने बोला मेरे बर्थडे पर आप प्लीज़ यही केक बनाइएगा, मुझे ये इतना अच्छा लगा है। और ये लीजिए इसकी फर्स्ट स्लाइस, तो बहुत ही मॉइस्ट और बहुत ही रिच ये केक है, जरूर से जरूर इसे एक ट्राई दीजिएगा। अब मैंने तो गाइस इसे चॉकलेट और हेजलनट के कॉम्बिनेशन से बनाया है। आप रसमलाई फ्लेवर में ये बना सकते हैं, ऐसे ही वनीला फ्लेवर में चॉकलेट मेल्टेड डाल करके उसको बना सकते हैं, पाइनएप्पल फ्लेवर केक बना करके उसके ऊपर भी मेल्टेड चॉकलेट डाल करके इस तरीके से डेकोरेट करके डिफरेंट फ्लेवर्स में इन्हें बना सकते हैं। तो अभी फेस्टिव सीजन है फ्रेंड्स, इनको जरूर बनाइए, खूब सारा profit कमाइए और दिवाली में चार चांद लगाइए। और इससे रिलेटेड कोई डाउट आता है तो आप मुझे बेझिझक comment सेक्शन में लिख करके पूछ सकते हैं, मैं जरूर उसका आंसर करूंगी। और ये वीडियो आपको कैसा लगा बताइएगा जरूर, पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साइड में दिया गया बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया सा सीखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।